पाकस्तानी चाय कहीं भी क्यों न रहे हैं वो हमेशा भारत के खिलाफ साज़िश करते ही रहेंगे अमरीका इस सित पाकस्तान से जोड़े चैरिटी संगटनों में कोविड नाइटीन संगटनों में भारत की मदद करने के नाम पर अलाग अलाग संगटनों और लोगों से चंदा लेकर लाखो डॉलर जमा कर लिए और फिर उन पैसों को भारत बिजने के वज़ाए आतंगी दुनों में भारत में आतंगी हमला करवाने दंगा बढ़काने के नाम पर भारत के मदद के नाम पर मीले पैसों का इस्तमाल किया है एक रिपोर्ट के जरिए अमरीका की डिस इंफो लैब में कोविड नाइटीन स्कैम दो यार इकिस का किया है जिसमें कहा गया है कि मानता की इत्यास पर परकस्तानी संगटन ने सबसे बुरा स्कैम किया है संस्था ने हल्पिंग इंडिया के नाम पर लाकों डॉलर चंदा वसुला भारत में आक्सिजम संगट के नाम पर लोगों से चंदा लिया और फिर लाकों डॉलर जोडा लिये दिस इंफो लैब की रिपूर्ट के मुताबिक अमरीका इससे पाकिस्टानी संस्था ने हेल्पिंग इंडिया ब्रैथ के नम पर लोगों से जोड बोला और फिर चंदे के पैसो को आतंकियों के हाथ में दे दिया भारत जब कोरोना वाइरस की दूसरी लेर से जूज रहा था उस वक्षट भारत की मदद के लिए दुनिया की की देश आ गया है और के इसस्थाओं ने भारत की मदद की लेकिन पाकिस्टानी संस्थान ने मानफता की इत्यास में सबसे गिरा हुआ काम किया है दर डिस इंफो लैब ने खुलासा किया है कि पाकिस्टान की की चैरिटी संस्थाओं ने भारत की मदद के नापर चंदे में लाकों डॉलर इकटा किये इसके लिए इन चैरिटी संस्थाओं ने अलग अलग देशों को की जाने वाली भारती मदद का हवाला दिया लेकिन इन पाकिस्तानी सहस्थाओं का कट्रपंती इसलामिक संगटों के साथ साथ के यातंगी संगटों से करीव रिचता है और इस संगटों है पाकिस्तानी आर्मी के इशारे पर काम करती है और भारत के खिलाब साज़िशे रस्टी जाती है एक ऐसे ही अमरीकी स्थित पाकिस्तानी संस्था के नाम का खुलासा हुआ है इसका नाम Islamic Medical Association of North America है The Disinfo Lab की रिपोर्ट में कहा गया है कि संकट में भारत की मदद के लिए दुनिया भर के अच्छे लोगों ने करोड़ रुपे दान के दिये लोगों ने पाकिस्तानी संस्थाओं को करोड़ रुपे दान के तोर पर दिये लेकिन पाकिस्तानी संस्थाओं ने दान में मिले पैसो की चोरी कर ले रिपोर्ट में कहा गया कि इन पाकिस्तानी संस्थाओं को कोई जवाब दई नहीं है और इन लोगों ने करोड़ रुपे की चोरी किये लिहाज आइन सस्थाओं की जवाब दरी तैय होनी चाहिए दुनिया में ऐसे सस्थाओं की जवाब दरी तैय करने के लिए कोई तंतर ही है Islamic Medical Association of North America एक इलीन नुई इस आधारिट चेकित सारा संगटन है ऐसे अपचारिक तोर पर 1967 में Islamic Medical Association यानि आई-म-A के तोर पर थापित किया गया था लेकिन बाद में इसका नाम बदल कर आई-म-A-N-A कर दिया गया इस इन्फो लैब की रिपोर्ट के अनुसार बाद की मदद के नहां पर एक ड्लागड दॉलर पर ते गंटी की मद़ भी थी और रिपोर्ट की मुदावित इस सथाने भारत के मदद करने कर नहां पर दुनिया बड़ सथे खेस कुरूर, से एक सौयाटाओन करोड बस्मूर कि रिपोर्ट की मुदाबित इमाना सुस्था पाड़ दर्टिश्था कि एक भी निमों का पलंग नहीं कर रही थी और इस सुस्था ने वास्तिविक तौर पर कितने रुपए जमा किया इसको कोई पता नहीं लगाया जुस्था इमाना के चेर्वन डॉक्टर इसमाईल महर ने कही संदिक दाव़ किया है नोने साथ माई को आठ लाग डॉलर अमरीकी डॉलर के जिकिस्था उपकरण खरीद कर भारत बेजने का दाव़ किया था जिसे एक लाग नेजल कनल्स चालिस जार नंग रेथर मास चार्सुपचास आक्सजिजं कांसेटर समलते है लेकिन ये कभी भारत पहुंचे ही नहीं थे इसके साथ इस संद्धा में दुसरा दाव़ किया ने एक भी दावा जांच के दोरां सही नहीं पाया गया है। रिपोर्ट के मतावित दावा किया गया है कि इमाना के साथ ही जिन पाकिसानी संगस्ताओं नहीं भारत के नाप परचंदा लिया है। उसे आतंगित समिट्वनों तक पहुचा दिया गया है। तो आखिर में इस स्पूर्ट में आपने देखी लिया कि किस तरह पाकिसान मदद के नाम पर भी गड़ड़ घुटाला कर रहा है। मैं पता है पाकिसान इस से भी कुर जाएगा।